हेलो दोस्तो वेलकम टो मैं चानल मेक मनी ऑनलाइन ऑफलाइन जिसमें मैं आपको घर बेटे पैसा कमाने के एकदम आसान तरीके बताता हूँ ठीक है आप पार्ट टाइम और फूल टाइम दोनों तरीके से पैसे कमा सकते हो और इसके लिए आपको जुरूरी नहीं है कि हमेश पार्ट साल से काम कर रहा हूँ यह चीज पर और मैंने खुद में मन्तली बहुत अच्छे पैसे कमाई है ठीक है तो जितने भी वीडियो में मेरे चैनल पे डालता हूँ वो सब प्रैक्टिकल तरीके है वो मैं पात-च्छे साल से किया है मैंने और वो सब करने के बाद ही मै मैं आपको बताता हूँ ऐसा नहीं कि बस कई से देख लिया और आपको बता दिया। ठीक है मैं प्रॉपरली मेरे प्रोफाल में जाके आपको income proof अगरा दिखाता हूँ और आपको ये बी बताता हूँ कि ये चीज़ में करना क्या है, क्या करना नहीं है जिससे आपको like कम टाइम में आपको ज़्यादा फायदा हो ठीक है तो आज मैं जैसे आपने थमनेल में देखा होगा कि like gold या फिर आप सोने से पैसे कैसे कमा सकते हो like monthly कैसे कमा सकते हो उसके बारे मैं आपको बताने वाला हूँ तो आपको यह पता है होगा दोस्तों की like अभी सोने का जो प्राइस है वो लेक आसमान चूह रहा है like 40,000 क्रॉस कर चुका है ठीक है तो आपके पास भी हो like हर किसी के पास jewelry वगरे में jewelry के form में तो सोना होता ही है तो उसका rate तो अलड़ी बढ़ चुका है लेकिन वो तो like jewelry का जो rate बढ़ा है वो तो on paper उसको बोलते है क्योंकि हम कभी बेशने तो वाले है नहीं jewelry तो वो profit तो कभी भूकी नहीं होगा तो दोस्तों अभी सोने का अगर 40,000 rate हो गया है तो इसमें हमारी कमाई काहार पे हुई like हमने देखा like 5-6 साल पेले like सोना like 20-25,000 पे था और आज वो 40,000 क्रोस कर शुका है तो अगर हम यह सोचते है अभी कि उस time पे हमने खरीदा होता तो आज हमारा like पैसा double हो गया होता लेकिन practically इसा होता नहीं है क्योंकि हमें पता ही नह सोना खरीदे काहा से like कम पैसो में खरीदे काहा से अगर physical form में हम सोना लेते है तो उसका risk यह होता है कि उच्छोरी होने का खतरा होता है उसको घर पे रखना पड़ता है उसमें depreciation आता है वगेरा तो आज मैं आपको एक digital तरीका बताने वाला हूँ जिसमें आप gold खरीज सक सकते हो और monthly आप अच्छा खासा profit कमा सकते हो ठीक है यह खुद में कर रहा हूँ पिछले 5-6 साल से तो मैं अभी आपको मेरा like live demonstration दिखाऊंगा और मैं यह भी बताऊंगा like यह कितना risk free है like sony में चांदी में invest करना यह always उसमें risk बहुत कम रहता है क्योंकि आप देखा होगा कि gold का rate यह पिछले like पूरे like 50 साल से बढ़े रहा है ऐसा कभी हुआ नहीं कि like अभी 40,000 से like 30,000 होगा ऐसा कभी नहीं होगा और होगा भी नहीं यह तो price बढ़ती रहेगी क्योंकि जैसे हमारी महेंगाई या फिर inflation बोलते हम उसको inflation अगर like 8-10% से बढ़ता है तो gold भी हमारे like more than 10% से बढ़ रहा है अभी तो अभी मैं बताता हूँ आपको like safe time में कैसे पैसे कमाए ठीक है तो मैं आपको मेरे like platform पे लेके चलता हूँ जहां से मैं खुद earning कर रहा हूँ तो दोस्तों अभी देखो यह मैंने आप एक historical chart भी बता देता हूँ आपको like अगर मैं 5 साल का द price उपर नीचे होता है यह सोने का है तो चांदी के उपर भी मैंने वीडियो बनाया है वो भी आप जरूर देखो आज मैं इस वीडियो में like सोने में गोल में से कैसे पैसे कमा सकते है उसके बारे में बताने वालो तो देखो इसके लिए दोस्तों आपको एक लाइक आपको आप अगर शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करते हो तो आपको पता होगा कि वैसे एक कमोडिटी का भी मार्केट होता है जिसमें हम like सोना चांदी या फिर कोई भी कमोडिटी है like ओईल है या फिर कोई भी और चीज है उसमें इनवेस्ट करके पैसा कमा सकते तो अगर आपक कमेंड बॉक्स में आपकी questions लिखो मैं उसको reply ज़रूर करूंगा मैं आपको help भी करूंगा कि आपको कैसे account वगर open करना है कहां से open कर सकते हो आप अभी तो यह free में account open हो जाते है और charges भी बहुत कम होते हैं इसमें जो transaction charges हम उसको बोलते हैं तो अच्छा कासा opportunity है आपको like मैं ऐसे बड़े आपको dreams नहीं दिखाऊंगा आप एकदम आराम से करो इसमें एकदम कम invest करो like महिने का 2-3,000 invest करो और आप इतना ही महिने में कमा सकते हो ठीक है ऐसा आप बड़ा jump लेने की अगर सोच रहे हो तो वह भी ले सकते हो लेकिन मैं आपको ऐसा बोलूंगा नहीं कि आप बहुत बड़ी risk लो वगएरा वगएरा ठीक है तो आप धीरे से इसलिए मैंने थमनेल में भी डाला है ऐसा कुछ बड़ा amount ने डाला है कि लिए 50,000 कमा हो मेने का वगएरा यहां से आप ऐसा like target रखो कि मुझे बस 4-5,000 कमाने हैं क्योंकि ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको हमेशे online रहना है आफ offline रहके भी पैसे कमा सकते हो और ऐसा जरूरी नहीं कि आपक आपको open करना पड़ेगा like कोई भी आपका like online trading का जो यह देते है जो companies होती है like भी बहुत सारी companies है like share खान है, angel broking है, motilal oswal है, आप कोई भी company में account open कर सकते हो, free में account हो जाता है आपका, उनको बोलना, आप commodity में account open करना है मुझे, इसके उपर अगर आपको कोई भी doubt रहेगा तो आप मुझे comment box में आपके questions लिख सकते हो, मैं उसे reply जरूर करूँगा, आपको help भी करूँगा, मैं आपका like trading वगरा कैसे करना है उसके बारे में, तो ऐसे trading यहने बहुत बड़ी चीज़ लगती है, लोगों को ऐसे trading सुनके लोगों को लगता है कि बाबा बहुत risk होगा तो अभी यहाँ पर क्या करना है, आपको आपका account खूल जाता है, अगर commodity में, तो उसके बाद, यहाँ पर देखो, मैं trade now में click करता हूँ, तो trade now में click करने के बाद, यहाँ पर यह पूरा एक ही जगा पर मेरा पूरा account है, equity वगेरा, equity, commodity, fno वगेरा, यह थो टेकनिकल चीज लेकिन इतनी difficult नहीं है, आप अगर इसमें थोड़ा सा information लेते हो, तो आप ज़रूर सिखोगे, आप मेरे बागी की videos देखो, मैंने इस पर in details video बनाया है, तो उससे आपको समझ में आ जाएगा, तो क्या करना है आपको, यहाँ पे मैं mcxfo में, mcx में जाता हूँ, यहाँ स आपको gold petal, यह gold petal, यह देखो, यह आ गया, gold petal select करना है, उसके बाद उसकी price आ जाती है, अभी क्या current price क्या चल देख, 3974, एक gram की price है यह, तो इसका मैं अभी buy करता हूँ, 3974, तो एक यहाँ पर quantity है, तो suppose मैं 10 quantity buy करता हूँ, 3974, ठीक है, मैं अभी excel में आपको लेके चलता दो, buy, 10 quantity, अभी यहाँ पर rate है, 3974, 3974, ठीक है, तो आपकी पूरी buying हो जाते है, 39740, यह आप लगबग एक तोला सोना purchase कर रहे हो, आपकर 10 quantity buy कर देख, और उसके लिए आपको पैसे लगेंगे, आपके account में सिप 3000 रुपे, हाँ दोस्तों, आप 3000 में आप लगबग 40,000 का सो करते हो, ठीक है, तो आप 3000 ही मत रखो account में, थोड़ा सा 5000 अकॉट में रखो, कि थोड़ा margin वगएरा maintain करना पड़ता है, वो भी कुछ इतना difficult चीज नहीं है, तो अभी इसका मैं आपको calculation बता दो, 39740, यह मेरे total buying हो गई, तो मैं यह buy करने के बाद क्या करता हो, इसको छोड देता हो, फिर, अभी इसको मैं wait करता हो, लाइक सोने का, लाइक volatility बहुत है, तो मैं क्या करता हो, अभी थोड़ा एक एक अधा week, या फिर दो, तिन दिन में ही, यह थोड़ा चार, 300-400 का moment RM से दे देता है, लेक कोई भी global news आ जाती है, बाहर कोई भी रेसेशन, global economy, recession आ गया वगरा, तो यह फटक से 200-300 का jump ले लेता है, तो उसके बाद क्या होता है, 39740 है, तो sum यह हो गया, 4000 रुपे, यह आपने gis rate पे खरीदा था, उससे 500 रुपे बढ़ गया, तो यह होगी मेरी, total मेरा 40,000 उसका valuation, जो मैंने 39740 में खरीदा था, उसका अभी हो गया 40,000 रुप इसको बेज दूँगा, ठीक है, तो यह 2-3 दिन में मेरे को 500 रुपे मिल जाते है, और इसको ब्रोकरेज भी बहुत कम लगता है, 20-25 रुपे लगता है, तो देखो आप एक-दो दिन में ही आपने 500 रुपे कमा लिए, तो आप ही 500 रुपे कमा लिए, तो आप क्या करोगे, वापिस थोड़ा सा वेट करोगे, इसको वापिस थोड़ा अगर देखोगे, आपकी थोड़ा नीचे आ रहा है क्या, तो वापिस आपको जो भी लेवल लगता है कि कम है, उसपे आप पर्चेस कर सकते हो, तो ऐसे महिने के, मैं मेरा experience बताता हूँ दोस्तों, मेरे महिने के ऐसे 10-12 ट्रेड आराम से हो जाते है, मैं 300 का ये रखता हूँ, अगर बढ़ जाता है सोना, तो मैं बेच देता हूँ उसको, और वापिस नीचे आने पे खरीद लेता हूँ, बस आपको यह याद रखना है कि नीचे आने पे खरीदना है, और ऊपर रहने के बाद बेचना ह ठीके, और 200-300 रुपए भी अगर हो गया, तो आप उसे सेल कर दो, ऐसे 8-10 ट्रेड हो गया आपके, तो 3-4 आजार रुपए आराम से कमा सकते हो, यह दो को मैं आपको मेरा खुद का पे आउट दिखाता हूँ, मैंने monthly वगरा जैसा withdraw किया है, तो उसका भी मैं आपको record कुछ भी नहीं है, क्योंकि अगर नीचे आता है सोने का rate तो आप उसको hold करो, आपको sell नहीं करना है, आपको नीचे जाने के बाद sell नहीं करना है, बस आपको यही याद रखना है, कि जब rate कम रहेगा तब purchase करना है, buy करना है, खरीदना है, और अगर rate बढ़ गया, तो sell करन है, यहने, बेशना है, ठीक है, अभी मैं आपको मेरा withdraw cash report दिखाता हूँ, यहाँ आपको दीख जाएगा, कि मैंने कैसे withdrawals लिये है, बहुत आप ज़्यादा expect मत करो, कि मुझे बहुत ज़्यादा और ऐसा trading में हो गयरा मत करो, short term trading तो करो ही मत, उसमें क्योंकि क्या होता है, रिस्क होता है, बहुत, तो मैं आपको वो recommend नहीं करूँगा, मैं वही आपको चाहता हूँ, कि आपके पैसे वगरा अच्छे से safe रहे, आप like 4-5,000 अगर आपके पास है, तो आपके उसके उपर यह आप उतना ही पैसे हर मंत कमा सकते हो, ठीक है, तो यह दोको मैंने 1500,500,500, यह मैंने like monthly मेरा earning है, मैं ऐसा बताऊंगे ने, आपको कि एक ही दिन में मैंने 1500 रुपे कमा लिया, ऐसा नहीं है दोस्तो, यह like 1500 रुपे अभी मैंने कमाये रहेंगे 10-12 दिन में, तो बहुत है, लेकिन देखो आपको इसके लिए आपको online रहने के ज़रूरत नहीं है, आप फोन पे भी आपके जो traders रहते हैं, उनको आप call करके बता सकते हो कि भही मुझे अभी यह लेना है वगरा ऐसा, तो बस यह है दोस्तो, इसके उपर और detail videos मैंने बता है, like आपको account कैसे open करना है, इसमें like financial broking में वगरा, इस अब detail video मैंने बता है, उसके उपर भी आप देखो और सोने के अलावा मैंने चांदी पे भी video बना है, वहां से भी आप कैसे कमा सकते हो, तो 45,000 रुपे monthly part-time कमाने का यह बहुत अच्छा source है, इसके अलावा मैंने बहुत सारे videos बना है, दोस्तो, freelancing पे और like दूसरे apps पे आप घर बेटे, part-time पैसे कैसे कमा सकते हो, यह कुद में कर रहा हूँ, मैंने इसमें, like मैंने पूरा, इसमें सीखा है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, उसके बाद ही मैं आपको बताता हूँ, तो मेरे बाकी videos भी देखो, मेरे चानल को subscribe करो, तो आपको regular invitation आते रहेंगे दोस्तों, ठीक है दोस्तों, फिर चलो फिर गु क्या हुआ झाट